नमस्ते, अभिवादन आपका स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। Happy Investors जहां पर आपको मिलेंगे छोटे छोटे वीडियोस में बड़े बड़े मल्टी बैगर्स। चलिए फटाफट बात करते हैं आज Infosys की। Infosys का वीडियो आज पर आज रहेगा। Infosys के ऊपर मेरा वीडियो काफ़ी लंबे समय से इस पर मैंने वीडियो नहीं बनाया था, सोचा बना दूँ। एक अच्छी सी बाकी सी आ, अच्छी खासी ऐसी न्यूज़ आई है लोगों के अंदर और हाल ही में इनका क्वार्टरली रिजल्ट आया है। आज डिस्कस करेंगे इनके रिजल्ट के बारे में, जैसा कि आप थंबनेल देख पा रहे हैं। आज मैं आपको चलिए क्या क्या डिस्कस होने वाला है सब कुछ पहले समझा देता हूँ। Infosys के बारे में ओवरऑल डिस्कस किया जाएगा। ये वीडियो कंप्लीटली फंडामेंटल नहीं रहेगा, बिल्कुल इसमें आपको मैं थोड़ा बहुत फंडामेंटली बना बता दूंगा बातें, लेकिन यहाँ पर आपको बेसिकली वीडियो रहेगा टेक्निकल पर और इनके वीडियो के ऊपर वीडियो इनके जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है उसके ऊपर चर्चा करेंगे हम। दूसरी बात यहाँ पर अगर मैं कहूँ तो दोस्तों एक सेकंड में ज़रा इसको पेन चालू कर देता हूँ। हाँ जी, ब्रश चालू है अपना, ओके जी। अब यहाँ पर मैं दूसरी बात अगर आपको यहाँ पर समझाऊँ तो दूसरा क्या फैक्टर यहाँ पर कवर होने वाला है, इनका जो मैं टारगेट लिख के दे रहा हूँ वो है अठारह सौ रुपये का, ठीक है। अठारह सौ रुपये का ये जो टारगेट है क्या ये अचीव होने वाला है? गिरावट देखने को मिली है, सेल करो और भागो, ये ऐसा मार्केट में चल रहा है, ठीक है। जिस तरीके से इनका रिजल्ट आया है पता नहीं क्या हो रहा है, लोगों को समझ नहीं आ रहा है। आप कई सारे रिटेल इन्वेस्टर्स को शायद समझ नहीं आ रहा होगा कि क्यों ये स्टॉक इस तरीके से गिरावट दिखा रहा है। <clears throat> वापस स्टॉक सोलह सौ के लेवल पर आ गया है, सोलह सौ भी एक, सोलह सौ से भी एक बार नीचे चला गया था, थोड़ा बहुत जाने वाला था नीचे। मिसेस मार्केट एक्सपेक्टेशंस, ये बहुत बड़ा टर्म है। इनका जो रिजल्ट है ये जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उसको मिस कर चुका है। जितना लोगों ने सोचा था कि इस टाइप से रिजल्ट आएगा, बड़े-बड़े जो फंड हाउसेस थे जो मान रहे थे Infosys का रिजल्ट इस तरीके से आना चाहिए, उससे थोड़ा सा कम आया है। क्यों ऐसा हुआ है सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। और रिटेल इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए, क्या रिटेल इन्वेस्टर्स बर्बाद हो गया जिसने अठारह सौ के प्राइस पर या फिर सत्रह सौ के प्राइस पर बाई किया था, सब कुछ जानेंगे। चलिए सबसे पहले आपके लिए Disclaimer, हमारे बाकी चैनल को आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके बाद हम बाकी तो ऐसे वीडियोस तो लाते ही रहते हैं आप सभी के लिए। और यहाँ पर दोस्तों एक बात करना चाहूँगा, मैं सैमको का सहाभार देना चाहूँगा, जहाँ से हमें इतनी अच्छी अच्छी न्यूज़ मिल जाती है शॉर्ट फॉर्म में। और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, ये देख लीजिए। प्रॉफिट का बैलेंस शीट जिन्होंने देखा होगा, बैलेंस शीट जिनको पढ़ने की आदत होगी, अगर नहीं है तो आदत डाल दो, क्योंकि मार्केट में अगर आप बैलेंस शीट पढ़ना नहीं सीखोगे, बैलेंस शीट पढ़ना अगर आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर अलग से वीडियो बनाऊं तो ज़रूर बना दूंगा, कमेंट सेक्शन में बता देना। लेकिन आपको भी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट और बैलेंस शीट जैसी चीज़ें तो पढ़ना आना ही चाहिए। रेडीमेड मार्केट में वीडियोस देख करके अगर स्टॉक बाई करोगे तो कहीं के नहीं रहोगे, ठीक है। समझ आ रहा है मेरी बात को? थोड़ा सा मैं रूडली बात कर रहा हूँ लेकिन बात सही है। मुझे कमेंट्स जब मैं, मैं पढ़ता हूँ तो इतना दुख होता है उन सब लोगों के लिए, इतना बुरा लगता है। कहते हैं कि मेरे पास एक लाख शेयर इस suzlon energy के है, पचास हज़ार शेयर ये क्या कहते हैं प्रकाश स्टीलेज के ले लिए हमने, प्रकाश पचास हज़ार शेयर हमने ले लिए सनवारिया कंज्यूमर्स के। ऐसे पेनी पेनी स्टॉक्स में इतने सारा पैसा लगा देते हैं, फिर बोलते हैं हम फंस गए।
थोड़ा बहुत अपना रिसर्च करना सीखिए। हर यूट्यूबर्स, फर्जी यूट्यूबर्स के उल्टे पुल्टे धमाका कर देने वाला स्टॉक, एटॉमिक बम हो जाएगा कल ये स्टॉक, कल मार्केट खुलते ही स्टॉक में लगेगी अपर सर्किट, आग लगा देगा, ज्वालामुखी फट जाएगा, इस टाइप के यार तुम वीडियो सब देख करके अपना पैसा बर्बाद मत करो। अच्छे अच्छे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना देख सीखो। मेरे कई सारे वीडियोस हैं जहाँ पर मैंने पेनी स्टॉक्स के साथ साथ बड़े बड़े स्टॉक्स भी कवर किए हैं, उन्हें ज़रा ध्यान से देखिए और मेरे टारगेट को कंपेयर कीजिए। जब मैंने वो वीडियो बनाया था तब प्राइस देख लीजिए और अब प्राइस देख लीजिए, कितना फ़ायदा हुआ है मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को, वो खुद जानते हैं। बात करेंगे Infosys की। Infosys का वीडियो, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मैं सोच समझ करके वीडियो बना रहा हूँ। प्रॉफिट की अगर बात की जाए तो सी एन बी सी का जो पोल था, सी एन बी सी टी वी में जो फाइनेंशियल बड़े-बड़े दिग्गज लोग हैं जो फाइनेंस की पढ़ाई करते हैं, एम बी ए किया होता है, उनका मानना था कि प्रॉफिट करके इतना प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है, five thousand nine hundred eighty crore हुआ। कितना प्रॉफिट देख लीजिए, इतना हुआ। कहने की बात क्या है कि भैया जो भी प्रॉफिट हुआ ठीक है, मिस मिस हो चुका है मार्केट की जो एक्सपेक्टेशंस है उसको, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन जिस तरीके से होने वाली थी उस हिसाब से दोस्तों हमें जो क्वार्टरली रिजल्ट्स मिलना चाहिए था वो थोड़ा सा कम आया है। इनकी एक्सपेक्टेशन ऐसी है कि four thousand three hundred and sixty five और four thousand two hundred and fifty. अब मार्जिन की अगर बात की जाए तो मार्जिन के हिसाब से भी थोड़ा बहुत मैच हो रहा है, लेकिन एबिटा रेशियो के हिसाब से इनका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट था वो काफ़ी हद तक जो ख़राब आया है। लेकिन जो सी एन बी सी पूल का ऐसा मानना है कि जो मार्केट की जो एक्सपेक्टेशन है उसके हिसाब से इतना रेवेन्यू और सब जनरेट होना चाहिए, लेकिन Infosys ने इतना तो किया नहीं, ठीक है। तो अब क्वार्टर फोर के रिजल्ट में हमें करना क्या है, ये कहने की बात यह है कि Infosys का जो भी हमें रिजल्ट देखने को मिलता है उसमें एक बात हमें खास ध्यान रखनी है कि ये एक लार्ज कैप कंपनी है। क्या है ये? लार्ज कैप कंपनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दूसरी इंपॉर्टेंट बात की तो लार्ज कैप कंपनीज दोस्तों ऐसी कंपनीज होती है जहाँ पर अगर थोड़ा बहुत इनके जो रिजल्ट्स हैं लार्ज कैप कंपनीज में अगर इनका जो थोड़ा बहुत रिजल्ट, थोड़ा बहुत जो इनका रिजल्ट है ये अगर गड़बड़ा भी जाता है तो इनके इन्वेस्टर्स को पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। 1800 के प्राइस पर अगर आपने बाई किया है, यहाँ पर अगर मैं आपको बता देता हूँ चार्ट में ले जा करके कि अगर 1800 के प्राइस पर आपने बाई किया है तो बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। ये स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है, मैं मानता हूँ स्टॉक नीचे की तरफ जा सकता है, लेकिन चलिए चार्ट पर जाता हूँ, आपको विशेष रूप से समझाता हूँ मैं। चलिए Infosys के चार्ट पर मैं आपको समझा देता हूँ। ये देख लीजिए, ये स्टॉक को आप ज़रा सा ध्यान से देखिएगा। ये स्टॉक देख लो आप, ये स्टॉक में ऐसा आया है कि देखो भाई यहाँ पर बाइंग जिन्होंने किया होगा, ठीक है, जिन्होंने 1900 के प्राइस पर बाई किया है उनको तो लग रहा हो कि भाई हम फंस चुके हैं, अब तो यह यहाँ से स्टॉक में गिरावट ही गिरावट शुरू हो चुकी है। सिंपल सी बात है, मेरी ज़रा सा गौर से देखिए, इसको मैं लॉन्ग टर्म आपको चार्ट करके बता देता हूँ। ये इससे पहले भी हुआ है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है। इससे पहले भी 1900 का लेवल टच था, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आ गई थी, भले ही जिस किसी भी रीज़न से आई हो, लेकिन आई तो थी ना। यहाँ पर देख लीजिए, ये 1900 के पास, 1900 के ऊपर ये स्टॉक गया था और उसके बाद वापस से प्रॉफिट बुकिंग आई। कहाँ पर रुका स्टॉक? यहाँ पर 1600 1700 के प्राइस पर रुक जाता है स्टॉक। 1700 के प्राइस पर ये जैसे ही स्टॉक रुका, अब यहाँ पर हुआ क्या है, देखिए इतना बड़ा गैप डाउन क्रिएट हुआ है, ठीक है।
और ये जो लेवल है, ये जो एक अच्छा खासा सपोर्ट का लेवल हुआ करता था जहाँ पर कंसोलिडेट करता था, उसको भी ब्रेक कर चुका है स्टॉक। अब टेक्निकली अगर मैं बात करूँ तो स्टॉक नीचे की तरफ जाने की संभावना बन रही है। दूसरी बात करूँ कि ये जो gap up gap gap down create हुआ है, इसके अंदर भी गैप फिलिंग होने के चांसेस भी हो रहे हैं, क्योंकि दोस्तों जब भी एक गैप क्रिएट होता है Stockmarket के चार्ट के अंदर, स्टॉक के चार्ट के अंदर, तो गैप फिलिंग होने का भी एक टाइम आता है जब मार्केट वापस से उछाल देता है, मार्केट में वापस से कोई अच्छी न्यूज़ आती है तो ज़रूर स्टॉक में अंदर वापस से हमें बाइंग भी देखने को मिलेगी। Infosys जैसी दिग्गज कंपनी दोस्तों अगर थोड़ा बहुत अगर नेगेटिव न्यूज़ आ जाता है तो पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म Investors के लिए हर गिरावट एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। क्या 1600 का प्राइस सही रहेगा बाई करने के लिए? अपना दूसरा वाला एसआईपी आप ज़रूर डाल सकते हैं। इसके अंदर अपना एसआईपी का थोड़ा थोड़ा अमाउंट, मान लीजिए कि आपको दस हज़ार शेयर, आपको मान लीजिए कि दस हज़ार शेयर तो नहीं, लेकिन क्या कहते हैं दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने थे Infosys के ऊपर अंदर, ठीक है। तो आप अपना पहला एक या दो स्टॉक बाई करके इस लेवल पर छोड़ सकते हो। देखिए मार्केट की कंडीशन कैसी है। फिलहाल मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी है क्योंकि यूक्रेन और रशिया के वॉर अभी भी समाप्त नहीं हुई है, प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं चीज़ों के। और ये सारी चीज़ें दोस्तों ऐसी होती है कि हमारा कोई भी सेक्टर ले लीजिए, आईटी सेक्टर ले लो या कोई भी सेक्टर ले लो, ऑल ओवरऑल सबके सब अफेक्ट होते हैं। छोटा बड़ा ऊपर नीचे थोड़ा बहुत चलता रहता है, कोई कम अफेक्ट होता है, कोई ज़्यादा अफेक्ट होता है, लेकिन अफेक्ट सारे का सारा सेक्टर होता है। यही रीज़न है कि Infosys में एक तो इनका जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो, दूसरी बात एक हैवी सेल ऑफ देखने को मिलेगा हमें, क्योंकि जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उस हिसाब से परफॉर्म नहीं किया है, तो जाहिर सी बात है स्टॉक थोड़ा सा नीचे की तरफ आएगा। लेकिन आप इसका बाईबैक के हिसाब से सोचिए ज़रा सा, इसका बाईबैक कितने प्राइस पर आया था, ठीक है, 1800 के प्राइस पर इसका बाईबैक आया था। कितने प्राइस पर? 1800 के प्राइस के आसपास इसका बाईबैक आया था। और आज ये स्टॉक अपने बाईबैक वाले प्राइस से भी नीचे की तरफ मिल रहा है। जब बाईबैक आया था तब भी मैंने बताया था कि ये स्टॉक एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है बाई करने के लिए, और देख लीजिए ये स्टॉक ने बाईबैक के प्राइस से भी ऊपर 1900 के प्राइस को भी क्रॉस कर कर दिया था। तो मेरे वो व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स जिनको मैंने स्विंग ट्रेडिंग के लिए रिकमेंड किया था, उनको तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिल चुका होगा। लॉन्ग टर्म Investors को गिरावट में कोई भी पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी में अभी ऐसा कुछ बड़ा न्यूज़ नहीं आया है कि हम भाग जाए स्टॉक को छोड़ करके। स्टॉक के अंदर गिरावट आएगी मैं मानता हूँ, लेकिन हर गिरावट एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी आपके लिए। थोड़ा थोड़ा करके बाई कीजिए। जैसे ही स्टॉक आपको कंसोलिडेट होता हुआ नजर आता है, जैसे ही स्टॉक में एक इस तरह से कंसोलिडेशन क्या होता है, इस तरह से अगर स्टॉक के अंदर आपको एक अच्छा खासा ऐसे कंसोलिडेट करता हुआ साइडवेज ट्रेंड पसंद, साइडवेज ट्रेंड मिलता है, इस तरीके से अगर ऊपर नीचे स्टॉक हो रहा है लंबे समय से, दो तीन दिन से, तीन चार दिन से, तो आप ज़रूर वापस से बाइंग कर सकते हैं। ये लेवल भी अच्छा है अपनी पहली एसआईपी डालने के लिए। थोड़ा थोड़ा करके बाई करते जाइए, हर गिरावट में अक्यूमुलेट करते जाइए लॉन्ग टर्म के लिए। Infosys में अभी तक कोई ऐसी बुरी न्यूज़ नहीं आई है, अगर आएगी तो मैं ज़रूर अपने चैनल पर कवर करूँगा। मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोज़ में, तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors अगले एपिसोड में। और जाते जाते यार लाइक कर देना, इतने बाकी तो आपकी मर्ज़ी की बात है, लेकिन लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब तो करना है तो बिल्कुल कीजिएगा। रोज़ के रोज़ ऐसे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। और जाते जाते मिलेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारा इस एपिसोड को देखने के लिए। मिलेंगे अगले किसी एपिसोड के साथ, नए स्टॉक के साथ। धन्यवाद।